Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा और कैसे हैं आप सब। सो गाइज I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का वीडियो होने वाला है अगेन एक ऐसा वीडियो जो कि मेरे चैनल पे काफ़ी पसंद करते हो आप सब। आज का वीडियो होने वाला है meesho और myntra का कंपैरिजन। लास्ट मैंने एक वीडियो शेयर किया था, आप सबका काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा, बहुत सारे कमेंट्स आए एंड आप लोगों ने अपना अच्छा अच्छा जो है फीडबैक शेयर किया, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये कन्फ्यूज़न थी कि meesho से लें या myntra से लें। तो मैंने कोशिश किया काफ़ी सारे डाउट को क्लियर करना और आप लोगों के काफ़ी सारे डाउट्स भी क्लियर हुए। बहुत पसंद किया था उस वीडियो को। तो आज की वीडियो में आपको देखने को मिलने वाले हैं बहुत ही अच्छे अच्छे ऑप्शन जिन्हें आप आने वाले फेस्टिव सीजन में बिना किसी डाउट के वेयर कर सकते हो। मुझे आज का कलेक्शन काफ़ी पसंद आया है, तो इन सभी प्रोडक्ट्स के लिंक्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जो भी आपको अच्छा लग रहा है आप इजीली जाके चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है हमारा ये वाला कुर्ता सेट। तो अगर आप इनके कलर्स को देखोगे तो meesho वाले का कलर थोड़ा ज़्यादा डार्क है एंड myntra वाले का कलर हल्का सा लाइट आता है। दोनों का फैब्रिक बिल्कुल सेम है, कोई भी डिफरेंस नहीं है इसके फैब्रिक में। एंड यहाँ पे meesho वाले ने मुझे भेज दिया है साइज़ एम एंड इस पर आप देखो टैग ही नहीं है। myntra पे भी कभी-कभी ऐसे हो जाता है कि यहाँ पे मुझे टैग ही नहीं मिला, ना टैग है ना प्राइस टैग है, ना ही इस वाले सेट में मुझे जो सील होती है वो भी मुझे नहीं मिली है। तो मैं फर्स्ट आपके साथ में शेयर करूंगी meesho वाला सेट। तो यहाँ पे ये वाला सेट मुझे मिला है। फैब्रिक अगेन जैसा कि मैंने बताया रेयॉन का है, बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं रहेगा, क्वालिटी अच्छी है। एंड इस पे भी और myntra वाले पे भी, दोनों पे ही आपको फॉइल प्रिंटिंग का वर्क मिलेगा। प्राइजेस आपको स्क्रीन पे शो हो जाएंगे। यहाँ पे राउंड नेक है एंड कुछ इस तरह की डिटेलिंग है। डिटेलिंग काफ़ी अच्छी है। यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का पोटली बटन का काम मिल जाएगा, ट्रायंगल लेस है एंड ये पूरा वर्क आता है, सीक्वेंस का काम भी है। कुर्ते का फ्रंट पार्ट कुछ ऐसा है, अनारकली पैटर्न में है। इस कुर्ता सेट में आपको कलर्स भी मिल जाएंगे तो आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हो। ये है हमारी कुर्ती का पूरा फ्रंट पार्ट एंड नीचे की साइड में इन्होंने बहुत ही अच्छा सा बॉर्डर क्रिएट करके दिया है। यहाँ पे गोटा लेस लगाई है एंड अच्छा काम है। यहाँ पे ट्रायंगल लेस का वर्क है। ये आता है हमारे कुर्ते का पूरा फ्लेयर। फ्लेयर आपको कुछ इतना मिल जाएगा। बैक पे भी हमें जो है कुर्ता कुछ ऐसा मिलता है। ये देखो बैक, इसका फ्रंट सब पे ही आपको फॉइल प्रिंटिंग का वर्क मिलने वाला है। स्लीव आपको मिल जाएगी थ्री फोर्थ एंड यहाँ पे भी कुछ इस तरह का बॉर्डर इन्होंने बना के दिया है। अब बात करेंगे myntra वाले की। फर्स्ट डिफरेंस कलर है इसका। यहाँ पे इसका जो है ये राउंड नेक आ जाता है एंड ये इसका वर्क है। वर्क एग्जैक्ट सेम है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। ट्रायंगल लेस इन्होंने भी लगा के दी है। यहाँ पे इस तरह का वर्क है, सेम ही वर्क है, वर्क में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। ये आता है इसका पूरा फ्रंट पार्ट। यहाँ पे से स्टार्ट हो जाता है हमारे कुर्ते का पूरा फ्लेयर एंड ये आता है इसके बॉर्डर पे काम। बॉर्डर पे काम भी सेम है। यहाँ पे ट्रायंगल लेस लगा के दी है। अब इसका फ्लेयर चेक कर लेते हैं कि फ्लेयर सेम है या थोड़ा साइज में इशू है। तो फ्लेयर हम देखेंगे फ्लेयर कुछ मिलता है इतना, एग्जैक्ट सेम है, थोड़ा सा फ़र्क है। ये देखो यहाँ पे meesho वाले का फ्लेयर थोड़ा ज़्यादा आपको मिल जाएगा। जैसा कि मैंने जब लास्ट वीडियो शेयर किया था उसमें myntra वाले का फ्लेयर बहुत ज़्यादा ह्यूज था, पर इस सेट की बात करी जाए तो इसमें myntra meesho वाले का थोड़ा सा जो है फ्लेयर आपको ज़्यादा मिलने वाला है। इसका बॉटम आपको मिल जाएगा myntra वाले का कुछ ऐसा फुल इलास्टिकेटेड बैंड है एंड ये अगेन रेयॉन का फैब्रिक है। ये आता है इसका पूरा साइज़, नीचे की साइड में ये बॉर्डर भी है एंड जो इसके साथ दुपट्टा मिला है वो है ये दुपट्टे का फैब्रिक शिफॉन का है। दुपट्टे की विड्थ आपको इसकी इतनी मिल जाएगी। ये myntra वाला दुपट्टा है, दुपट्टे के चारों बॉर्डर पे इन्होंने ये लेस लगा के दी है, इस तरह का वर्क करके दिया है। बीच में से हमारा दुपट्टा पूरा प्लेन आ जाता है। ये है meesho वाले का बॉटम, फुल्ली इलास्टिकेटेड बैंड है, रेयॉन का फैब्रिक है एंड ये आता है इसका पूरा साइज एंड लेंथ। लेंथ की बात करी जाए तो लेंथ हम एक बार अच्छे से चेक करते हैं क्योंकि लेंथ में भी काफ़ी चेंजेस आ जाते हैं। तो ये देखो, जबकि हमारे meesho वाले की जो लेंथ है वो थोड़ी सी ज़्यादा आ रही है, ऊपर से मैंने सेम पकड़ा हुआ है तो हल्की सी meesho वाले की लेंथ ज़्यादा है। इसमें meesho वाला जो है थोड़ा आगे निकल रहा है। ये हमारा myntra है, ये meesho है एंड इसका दुपट्टा आप चेक करते हैं। दुपट्टा जो है इसका, अ, meesho वाले का ये है, हल्का सा बॉर्डर वर्क में जो है चेंज है। आप ये देखो, इसमें आपको लेस मिल जाएगी कुछ ऐसी, इस पे आपको एक कलर्स देखने को मिलेंगे, जबकि इसके ऊपर सिंपल आपको गोल्डन फॉइल प्रिंटिंग का वर्क मिलने वाला है। ये meesho वाले का दुपट्टा है जिसके अंदर फिनिशिंग उतनी अच्छी नहीं है। इसकी विड्थ हम चेक कर लेते हैं एक बार। सो गाइस, दोनों की ही विड्थ एकदम सेम है, फैब्रिक भी दोनों का सेम ही है, शिफॉन का फैब्रिक है। लेंथ की बात करी जाए तो जैसा कि यहाँ पे ये meesho वाला जो दुपट्टा है ना, उसमें आपको चारों बॉर्डर पे नहीं मिलेगा, सिर्फ दो साइड में आपको ऐसी लेस लगा के दी है। ये आता है हमारे दुपट्टे की पूरी लेंथ। लेंथ कैसी है, लेंथ भी सेम है, लेंथ में भी कुछ ज़्यादा चेंज नहीं है। हाँ, लेंथ एकदम सेम है, कोई भी दुपट्टा छोटा बड़ा नहीं है, थोड़ा सा बॉर्डर में जो है, अ, इसके काम में थोड़ा चेंजेस है। अब आपको ये सेट लेना कहाँ से चाहिए, जैसा कि मैंने बताया दोनों का फैब्रिक सेम है, कलर्स में हल्का सा डिफरेंस है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। साइज़ भी दोनों के सेम ही है, ज़्यादा उसके अंदर भी कोई डिफरेंस मुझे नहीं लगा है। अगर इनके प्राइजेस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस हो, जैसा कि myntra पे अगर ये एक पीस आपको 1500 का मिल रहा है और वहीं पे आपको meesho पे अगर 700-800 का मिले, वैसे प्राइस मुझे याद नहीं है, मैं एक आपको आइडिया बता रही हूँ, अगर आपको हाफ डिफरेंट मिलता है, डिफरेंस मिलता है तो आपको meesho पे जाना चाहिए क्योंकि उसका प्राइस भी ठीक है और आपको चीज़ भी अच्छी मिलेगी। बाकी आप देख सकते हो कहाँ से मिलेगा। कई बार ऐसा होता है कि क्वालिटी में डिफरेंस बहुत ज़्यादा होता है, पर इस सेट में ऐसा नहीं है, दोनों की क्वालिटी सेम मिली है मुझे। नेक्स्ट है हमारा ये वाला कुर्ता सेट। ये एक नायरा सेट है, बहुत प्यारा सेट आपको मिलने वाला है। ये है हमारा meesho वाला एंड ये है हमारा myntra वाला। सबसे पहले आप इसमें कलर्स डिफरेंस देख सकते हो, जैसा कि इसके ऊपर उतनी चमक नहीं है, उतना शाइन नहीं है, जबकि मिंत्रा वाले पे आपको काफ़ी अच्छा शाइन और अच्छा सा वर्क दिख जाएगा। कलर में हल्का सा डिफरेंस है, जैसा कि ये थोड़ा ग्रेइश साइड में आ रहा है और इसके ऊपर बहुत ही प्यारा सा ब्लू है, तो कलर में मुझे डिफरेंस मिला है। और रही बात इसके साइज़ में, दोनों में ही मुझे साइज़ एल मिला है। इसके ऊपर आपको प्रॉपर ब्रांडिंग के साथ मिलेगा, सील टैग सब लगा हुआ है, कुशल ब्रांड से लिया था। तो मैं पहले सबसे जो है meesho वाला दिखाती हूँ। फैब्रिक इसका भी अच्छा है एंड इसका फैब्रिक भी आपको कॉटन मिलने वाला है एंड इसका जो myntra वाला है उसका फैब्रिक भी कॉटन ही मिलेगा। यहाँ पे मुझे इसका कलर दोनों ही सेट का, मैं ये नहीं कहूँगी myntra meesho, दोनों का ही जो कलर है ना वो बहुत खूबसूरत है, बस myntra वाले में थोड़ा ज़्यादा अच्छा लुक आ जाएगा। यहाँ पे आपको राउंड नेक मिलने वाला है, ये आता है इसका पूरा लुक, ये देखो कुछ ऐसा इसके ऊपर पूरा वर्क आया हुआ है, वर्क काफ़ी अच्छा है। नीचे की साइड में आपको एक गैदरिंग्स मिल जाएगी। ऑल ओवर कुर्ते में ये जितना भी आप काम देख रहे हो सारा सेल्फ में होने वाला है। फैब्रिक की क्वालिटी meesho वाले की भी बहुत अच्छी है। ये आती है इसकी पूरी लेंथ एंड जो इसकी स्लीव आपको मिलेगी वो है थ्री फोर्थ एंड यहाँ पे इस तरह की डिटेलिंग इन्होंने लेस लगा के दी है। बैक से हमारा कुर्ता कुछ ऐसा लगता है। बैक पार्ट पे भी आपको अच्छा फ्लोरल पैटर्न देखने को मिलेगा। अब बात करेंगे myntra वाले की। इसका कलर बहुत प्यारा है, मतलब मुझे इसका फैब्रिक बहुत अच्छा लगा, इसका कलर भी काफ़ी अच्छा लगा। ये है हमारे कुर्ते का पूरा नेक जो कि राउंड है एंड कुछ इस तरह की डिटेलिंग है। डिटेलिंग इसके ऊपर भी काफ़ी अच्छी है, सेम पैटर्न है, वर्क में कुछ भी डिफरेंस नहीं है, सारा काम जो है एकदम सेम किया हुआ है और शाइन भी दोनों में ही काफ़ी अच्छी है। ये देख सकते हो, ये देखो कुछ इस तरह का काम है एंड यहाँ पे आपको बहुत ही प्यारे से कलर के साथ में सारा काम मिलेगा। गैदरिंग्स आ जाती है। ये है हमारे कुर्ते की पूरी लेंथ, ये कुछ ऐसी। बैक से भी हमारा कुर्ता कुछ ऐसा लगेगा एंड जो इसकी स्लीव आपको मिलने वाली है वो है थ्री फोर्थ एंड आप इसकी स्लीव के ऊपर काम देख सकते हो जो कि थोड़ा सा चेंज है। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने राउंड कट वर्क लगाया है एंड इस वाले में आपको ट्रायंगल वाला मिल जाएगा, तो थोड़ा सा चेंज है। कलर में तो आप खुद चेक कर सकते हो कि कलर में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस लग रहा है। सो जैसा कि आप देख ही सकते हो myntra वाला जो सेट है ये नीचे की साइड में मैंने पकड़ा हुआ है एंड इसकी जो लेंथ है वो थोड़ी सी ज़्यादा है एंड यहाँ पे और meesho वाले की जो लेंथ है थोड़ी सी छोटी है। अब बात करेंगे इसके फ्लेयर की कि फ्लेयर जो इसका साइज़ है वो कितना है, सही है या छोटा बड़ा जो भी है आप चेक कर लेते हैं। तो दोनों का साइज़ जो है यहाँ से स्टार्ट हो जाता है एंड यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सेम ही आपको फ्लेयर मिलने वाला है। तो मुझे पीस अच्छा लगा, कलर में तो साफ साफ नज़र आ ही रहा है कि डिफरेंस है। अब बात करेंगे इनके बॉटम की। ये है meesho वाला एंड ये है myntra वाला। तो कलर्स आप देख सकते हो, meesho वाले का कलर इसमें थोड़ा डार्क मुझे मिला है एंड इसके ऊपर ना एक अलग सा टेक्सचर भी आ रहा है, ये देखो कुछ ऐसा फैब्रिक इसका भी जो है आपको कॉटन ब्लेंड टाइप का मिल जाएगा। यहाँ पे आपको प्रॉपर रेयॉन का फैब्रिक है। फैब्रिक दोनों का अच्छा है, फैब्रिक में मुझे कोई कमी नहीं लगी है। एंड यहाँ पे आपको मिलता है सेमी इलास्टिकेटेड बैंड के साथ में और ये है मिंत्रा वाला फुल इलास्टिकेटेड बैंड के साथ। तो आप देख सकते हो मिंत्रा वाले का जो साइज़ है वो काफ़ी अच्छा है, लेंथ भी एकदम सेम ही है, लेंथ किसी की बड़ी छोटी नहीं है। तो मिंत्रा वाले का फैब्रिक भी काफ़ी सॉफ्ट है एंड इसकी जो साइज़ है, इसका जो साइज़ है वो काफ़ी अच्छा होने वाला है। तो इसे आप किसी से भी ले सकते हो, दोनों में ही अपने आप में काफ़ी अच्छा लुक मिल जाएगा। फैब्रिक दोनों का ही बेकार नहीं है, दोनों का फैब्रिक काफ़ी अच्छा है। प्राइस में डिफरेंस हो सकता है पर फैब्रिक दोनों का अच्छा है, बस कलर का थोड़ा सा डिफरेंस है। यहाँ पे इसका जो दुपट्टा है मिंत्रा वाले का मुझे मिला है ऑर्गेन्जा का, शेड इसका भी काफ़ी प्यारा है एंड कुछ इस तरह की लेस लगाई हुई है सीक्वेंस के वर्क के साथ में और इसका फैब्रिक भी काफ़ी अच्छा दिया है। यहाँ पे आपको सेम इसका फैब्रिक भी ऑर्गेन्जा का है। दुपट्टे की विड्थ जो है दोनों की सेम है, आप देख सकते हो। बस थोड़ा सा ये जो लेस इन्होंने चेंज की है ये डिफरेंस आ जाता है। ये है इसकी लेंथ, पूरी लेंथ भी एक बार अच्छे से चेक कर लेते हैं क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस किस में आएगा, फैब्रिक में और इनके साइजेस में। तो लेंथ दोनों की सेम है, फैब्रिक दोनों का अच्छा है। इसे आप जहाँ से भी परचेज़ करना चाहते हो कर सकते हो, कमी कोई भी नहीं है। कलर दोनों के काफ़ी सुंदर होने वाले हैं, प्राइस में ज़रूर डिफरेंस होने वाला है, फैब्रिक भी दोनों का ही काफ़ी अच्छा है। तो आपको जो भी कलर अच्छा लग रहा है, जैसे कि meesho वाला हल्का सा लाइट शेड है, मिंत्रा वाला थोड़ा अच्छा ब्राइट सा आपको मिल जाएगा। तो जहाँ से आपको जो कलर अच्छा लग रहा है आप ले सकते हो। नेक्स्ट कुर्ते की तरफ मूव करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप आए हो मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम, वीडियो अच्छा लग रहा है, अगर आपको इस तरह का कंपैरिजन वीडियो पसंद है, थोड़ा भी पसंद आ रहा है ना, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना। आप अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में भी मेरा वीडियो शेयर कर सकते हो, उनके लिए भी ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए भी सब्सक्राइब करना पड़ेगा। कमेंट करके ज़रूर बताना आपको आज का वीडियो कैसा लगा एंड आपका फेवरेट कौन सा है वो भी आप मुझे ज़रूर बताना, क्योंकि आप कमेंट करते हो ना सच में बहुत हेल्प हो जाती है, उससे हमें पता चलता है कि आप लोग कहाँ से बाय करना ज़्यादा प्रेफर करते हो या फिर आपका पॉइंट ऑफ व्यू इस चीज़ के ऊपर क्या रहता है। तो आप कमेंट कर देना। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जाओ, जल्दी से फॉलो करो। नेक्स्ट जो ऑप्शन होने वाला है वो एग्जैक्ट सेम मिला है और दोनों की क्वालिटी बिल्कुल सेम होने वाली है। क्यों मुझे सेम मिला है मैं बताती हूँ आपको। यहाँ पे आ, मुझे नहीं पता मेरे फ़ोन में कलर ये वाला डार्क क्यों ले रहा है और ये लाइट क्यों ले रहा है, जबकि दोनों के कलर जो है बिल्कुल सेम है, बिल्कुल कोई भी डिफरेंस इसके कलर में नहीं है। एंड यहाँ पे आप ये देखो, इस पे भी आपको ये टैग मिल जाएगा लगा हुआ और यहाँ पे भी ये वाला टैग लगा हुआ मिल जाएगा। तो दोनों के जो सेलर है ना वो सेम है, डिफरेंट नहीं है। तो एक ये चीज़ होती है कि अगर आप मिंत्रा meesho पे सेम सेलर से लेते हो ना तो आपको कोई भी पीस डिफरेंट नहीं मिलेगा, सेम क्वालिटी का मिलेगा। प्राइजेस में डिफरेंस हो सकता है क्योंकि मिंत्रा वाले कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस लेते हैं सेलर से, वो ज़रूर चेंज हो सकता है, बाकी क्वालिटी में आपको कोई चेंज नहीं मिलेगा।
जबकि कई बार ऐसा होता है कि मिंत्रा पे आपको क्वालिटी बहुत अच्छी मिलती है, meesho पे बेकार मिलती है, क्योंकि वो कॉपी होते हैं उन प्रोडक्ट्स के। तो सेलर अगर सेम है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, अगर सेलर डिफरेंट है तो कई बार हमें भी डर रहता है कि कहीं ऐसा ना हो हमारे पैसे वेस्ट हो जाएँ, जैसा कि आज की वीडियो में हुआ भी है। मैं अभी जस्ट आपके साथ में शेयर करूँगी। फर्स्ट आपके साथ में शेयर करूंगी meesho वाला कुर्ता सेट। तो मैंने ये येलो कलर का कुर्ता सेट लिया है। ये meesho पे काफ़ी ज़्यादा trending दिख रहा था और मुझे पसंद भी आया और सुंदर भी रिसीव हुआ है। थोड़ा कलर जो है ज़्यादा ही ब्राइट है, पर कभी-कभी इस तरह के कलर्स अच्छे लगते हैं। साइज़ मैंने एल ऑर्डर किया था, एल ही मुझे मिला है। यहाँ पे आप ये देखो राउंड नेक मिल जाता है एंड कुछ इस तरह की डिटेलिंग है। यहाँ पे बटन्स का काम है, ये बहुत ही प्यारा सा वर्क इन्होंने करके दिया है। फैब्रिक की क्वालिटी बहुत अच्छी होने वाली है। सिल्क ब्लेंड में इसका फैब्रिक है। अंदर की साइड में ये क्रेप काइंड का जो, अ, क्रेप काइंड ऑफ जो है फैब्रिक लगा के दिया लाइनिंग का। यहाँ पे इन्होंने ये जो काम करके दिया है, ये इसके मोटिव्स बने हुए हैं, सेल्फ में है। बहुत ही प्यारा वर्क है। फैब्रिक काफ़ी सॉफ्ट होने वाला है, जिसे आप आने वाले फेस्टिव सीजन में अच्छे से वेयर कर सकते हो। ये आएगा हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट एंड ये है इसकी स्लीव जो कि आपको थ्री फोर्थ से थोड़ी सी ज़्यादा मिलेगी। फैब्रिक में बहुत अच्छी शाइन भी है। ये है हमारे कुर्ते का पूरा बैक पार्ट। बैक से कुर्ता प्लेन रिसीव होगा। इसके फ्रंट में आप देखो काम बहुत अच्छा है, लेंथ इसकी काफ़ी अच्छी होने वाली है। इसका पूरा फ्रंट आ जाएगा एंड ये है इसका पूरा बॉर्डर। बॉर्डर पे आपको ये काम मिलने वाला है। सेल्फ में अंदर से वीविंग का काम है, प्रिंटिंग का वर्क इसके ऊपर नहीं है। myntra वाला जो मिलता है वो हमें टैग के साथ मिलता है, कालिनी ब्रांड इसके ऊपर मेंशन किया हुआ है। एंड ये है इसका पूरा लुक। यहाँ पे राउंड नेक है एंड कुछ इस तरह की डिटेलिंग है, सेम डिटेलिंग है, सेम वर्क है, सेम फैब्रिक है इसका। एंड यहाँ पे भी आपको ये मोटिव्स मिल जाएंगे। कुर्ते का जो पूरा फ्रंट पार्ट आएगा वो है कुछ ऐसा। ये देखो नीचे की साइड में भी इन्होंने ये काम करके दिया है। तो जैसा कि सेम ब्रांड है, कोई भी डिफरेंस नहीं है, ना इसके फैब्रिक में ना इसके लुक में। लेंथ एक बार अच्छे से चेक कर लेते हैं, क्या पता कुछ का कुछ हो जाए, क्योंकि लेंथ में पता चलेगा कि हमारा कुर्ता सेट कैसा है। मुझे डर बहुत था कि कहीं ऐसा ना हो इतना महंगा सेट मैंने बाय किया दोनों से ही और मेरे पैसे ना वेस्ट हो जाएँ। पर अच्छा है कि इस वाली वीडियो के लिए मुझे जितने पीसेस मिले ना वो सारे अच्छे मिले हैं। तो ये यहाँ पे है कुछ इतनी लेंथ है, यहाँ से स्टार्ट हो गया इसका पूरा फ्रंट पार्ट। लेंथ इसकी बिल्कुल सेम है। इसके अंदर जो लाइनिंग का फैब्रिक है उसका फैब्रिक भी सेम लेंथ के साथ लगाया हुआ है। दोनों का बैक पार्ट जो है आपको प्लेन मिलेगा। तो स्लीव भी आपको सेम साइज़ की मिलेगी। तो, अ, कुर्ता जो है इसे आप किसी से भी ले सकते हो, myntra, meesho, जहाँ से आपको प्राइस ठीक लगे आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मुझे ये मिले हैं बॉटम इसके। आप कलर में देखो थोड़ा सा डिफरेंट है। अब यहीं पे जो कंज्यूमर है, जो बायर है और हम जैसे वीडियो बनाने वाले, हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। सेम सेलर है, सेम फैब्रिक है, पर कलर अलग है। अब ये कैसे बनाते हैं या इनका लॉट ख़त्म हो जाता है, ये दूसरे लॉट का फैब्रिक लगा देते हैं, इसका हमें कोई भी आइडिया नहीं है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हल्का सा कलर डिफरेंस है सेम सेलर से भी। तो ये फैब्रिक सेम आपको मिलेगा, और दोनों ही जो है सेमी इलास्टिकेटेड बैंड के साथ मिलने वाला है। ये देखो, इसमें आपको वन साइड पॉकेट मिल जाएगी, साइज़ यहाँ तक आता है एंड इसमें भी आपको वन साइड पॉकेट मिलेगी, इसका साइज़ भी यहाँ तक है और फैब्रिक दोनों का ही सेम है, शाइन भी दोनों में सेम ही आ रही है। तो हो सकता है इनके पास लॉट ख़त्म हो गया हो जो इन्होंने हल्का सा कलर चेंज कर दिया हो। यहाँ पे आप इसकी लेंथ चेक कर सकते हो, इसकी लेंथ कितनी है, लेंथ इसकी भी एकदम परफेक्ट है, दोनों की सेम है। ये देखो दोनों की लेंथ जो है आपको सेम मिलेगी, साइज़ भी सेम है। तो ये था इसका बॉटम एंड दुपट्टा जो है ये है, ये हमारा meesho वाला है, ये है हमारा myntra वाला। तो पहले meesho वाला दिखा देती हूँ। meesho का जो दुपट्टा है वो कुछ ऐसा मिलेगा, ये इसका बहुत प्यारा दुपट्टा है, ऑर्गेन्जा का फैब्रिक है एंड ये इसकी पूरी विड्थ आ जाती है। विड्थ आपको इसकी भी दिखाती हूँ। इसका कलर दोनों का सेम है, कलर में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं लगी और दोनों का फैब्रिक भी सेम ही होने वाला है। ये है इसकी पूरी विड्थ दुपट्टे की सेम है, ये देखो दोनों की विड्थ एकदम सेम होने वाली है एंड इसके ऊपर वर्क भी काफ़ी सेम होने वाला है। ये देखो इसका जो बेस है हमारे दुपट्टे का वो कुछ ऐसा लगता है, इसका पूरा बेस आ जाएगा। कलर शेड काफ़ी अच्छा होने वाला है। दुपट्टे की जो लुक आएगी कुर्ता सेट वेयर करने के बाद बहुत अच्छी आएगी। ये इसकी पूरी लेंथ है, लेंथ इसके विड्थ इसका पूरा काम सब कुछ सेम है। तो आप इसे भी कहीं से भी ले सकते हो। मुझे दोनों ही सेट एकदम सेम लगे हैं, थोड़ा सा कलर हल्का सा इसके बॉटम का फ़र्क है, बाकी सेम है। आप इसे कहीं से भी लेना चाहो ले सकते हो। तो नेक्स्ट है हमारे ये वाले पीस, ब्लैक कलर का कुर्ता सेट है एंड इसके अंदर ये meesho वाला है, ये है myntra वाला, ये इंडोरा ब्रांड का है और इसके ऊपर कोई भी ब्रांड मेंशन नहीं है। इसमें आपको टेसल दिख रहे होंगे और इसके अंदर नहीं है क्योंकि इसका जो टेसल्स है वो निकले हुए मुझे रिसीव हुए थे, इसके पॉली के अंदर ही है। तो यहाँ पे इसमें इस सेट में काफ़ी डिफरेंस है क्योंकि इंडो एरा ब्रांड का और ये कि नॉर्मल सेलर ने किसी ने कॉपी करके बनाया है। तो यहाँ पर इसका जो फैब्रिक आता है meesho वाले का वो सिल्क ब्लेंड में फैब्रिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने वाली है। ये है वी नेक का आपको सेट मिल जाएगा, साइज़ है मेरा एल एंड यहाँ पे कुछ इस तरह की लेस इन्होंने लगा के दी है। यहाँ पे वर्क में जो है ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, थोड़ा सा ये, ये meesho वाला है एंड ये आता है हमारा myntra वाला। तो आप इसके ऊपर ये काम देखोगे ना वैसे ज़्यादा फ़र्क नहीं है, पर इसके अंदर आपको सिप्पी कटदाने का और छोटे छोटे से मोती एक्स्ट्रा लगे हुए मिल जाएंगे, जबकि meesho वाले में नहीं है। ये देखो तो ये कुछ ऐसा काम मिल जाता है। वर्क इसका भी बहुत सुंदर है, फैब्रिक इसका भी काफ़ी अच्छा है, बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है, फैब्रिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी है। अंदर की साइड में ये लाइनिंग का फैब्रिक भी है। ये है हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट एंड नीचे की साइड में इसमें जो आपको बॉर्डर मिलेगा वो कुछ ऐसा आ जाता है। अंदर की साइड में लाइनिंग का फैब्रिक इन्होंने यहाँ तक लगा के दिया है एंड वहीं पे जो इसकी स्लीव है वो आपको थ्री फोर्थ मिल जाती है। ये बहुत ही प्यारे से वर्क के साथ में। इसकी जो स्लीव है myntra वाले की वो आपको मिलेगी थ्री फोर्थ ही स्लीव है और यहाँ पे इस तरह का काम है। ये देखो इन्होंने यहाँ पे अलग से नेट का फैब्रिक लगा के दिया है। ये ऑर्गेन्जा इसका फैब्रिक जो ये वाला है वो बहुत अच्छा होने वाला है एंड इन्होंने भी यहाँ पे लेस लगा के दी। ज़्यादा फ़र्क नहीं है पर थोड़ा सा फ़र्क तो ज़रूर है। एंड इसके नीचे की साइड में जो हेमलाइन पे काम है ना, मैं वो आपको दिखाती हूँ। कुर्ते की लेंथ की बात करी जाए तो लेंथ आपको बिल्कुल सेम मिलने वाली है, बिल्कुल छोटी बड़ी नहीं है, लेंथ इसकी काफ़ी ठीक होगी। एंड यहाँ पे इसका वर्क देखो, ये है हमारे मिंत्रा वाले का पूरा काम आ जाता है। एंड यहाँ पे meesho वाले का जो है वर्क कुछ ऐसा मिलेगा, ये देखो कुछ ऐसा सेम है, वर्क वर्क में भी ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। इसका हेमलाइन चेक कर लेते हैं, साइज़ एक बार चेक कर लेते हैं। दोनों में ही जो है अच्छे से लाइनिंग का फैब्रिक अच्छी लेंथ के साथ आपको मिलने वाला है। यहाँ पे आप ये देखो, इसके जो हेमलाइन का जो फ्लेयर है ना, मतलब इसका नीचे फ्लेयर पे कितना डिफरेंस है। यहाँ पे मिंत्रा वाले का फ्लेयर इन्होंने एक्स्ट्रा दिया है, जबकि ऊपर वाला meesho देख सकते हो काफ़ी छोटे साइज़ का मिलेगा, तो थोड़ा वहाँ पे डिफरेंस मुझे देखने को मिला है। सो गाइज़ ये है हमारा बॉटम एंड ये ऊपर वाला meesho का है एंड नीचे वाला जो है myntra वाला है। थोड़ी सी इसकी भी लेंथ ज़्यादा आपको मिलेगी myntra वाले की, तो लेंथ में थोड़ा चेंज है, बाकी फैब्रिक दोनों का ही सेम होने वाला है। दुपट्टे की बात करी जाए तो दुपट्टा है ये, ये meesho वाला है एंड ये आता है हमारा myntra वाला। इसकी विड्थ देखते हैं, विड्थ आपको मिल जाएगी कुछ इतनी। दुपट्टे के चारों बॉर्डर पे ये टेसल लगी हुई है एंड इसके meesho वाले का फैब्रिक भी सेम ही होने वाला है। तो दोनों की विड्थ आपको सेम मिलेगी, छोटी बड़ी नहीं है। यहाँ पे टेसल्स के कलर चेंज है, myntra वाले के मरून से है एंड ये meesho वाले में इन्होंने पिंक कलर के टेसल दिए हैं। लेंथ जो है कुछ इतनी मिलने वाली है, वर्क दोनों का सेम होने वाला है। अच्छा सा फ्लावर पैटर्न इसके ऊपर बना हुआ है, तो ये देखो। एंड ये है meesho वाला जो दुपट्टा है, आपको थोड़ा छोटा मिलेगा यहाँ तक। ये myntra वाला जो दुपट्टा है वो काफ़ी अच्छे साइज़ का है, इसकी लेंथ ज़्यादा है और myntra वाले meesho वाले की जो है थोड़ी सी लेंथ छोटी है। कंफ्यूज हो जाते हो इस तरह की वीडियोस जब भी क्रिएट होती है ना, मैं, मैंने बहुत वीडियोस शेयर किया आपके साथ में कंपैरिजन वाली, हमेशा ही थोड़ी सी कंफ्यूज हो जाती हूँ। तो इसे भी आप दोनों से ही ले सकते हो, दोनों में कोई कमी नहीं है, हल्की सी लेंथ का जो है इशू है, बाकी फैब्रिक इनका पूरा लुक जो है काफ़ी सेम होने वाला है। और प्राइस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो आप देख सकते हो, जहाँ पे भी आपका लगे कि मेरा बजट इतना है आप वहाँ से ले सकते हो। नेक्स्ट है हमारा ये वाला meesho का पीस और ये है हमारा myntra वाला पीस। आप बोलोगे पूजा आप कुछ भी दिखा रहे हो, इस ये तो बिल्कुल भी सिमिलर नहीं है, तो मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ है। मैंने इसका जो है कंपैरिजन के लिए एक ऑर्डर किया था जिसका प्राइस था थ्री ट्वेंटी रुपीज़, पर मुझे उन्होंने ये भेज दिया। और जब मैंने इसे पैकिंग ओपन की तो मुझे ये रिसीव हुआ। जब मैंने उसके सेलर पे चेक किया कि हो सकता है बाय मिस्टेक उन्होंने मुझे कुछ और भेज दिया होगा, हो भी जाती है गलती, तो उस सेलर के पास ये पीस ही नहीं था, कहीं पे भी शो नहीं कर रहा था। फिर मैंने इसकी कंप्लेंट भी करी थी, तो कंप्लेंट करने के बाद मुझे ये पता चला कि वो लोग जो है क्लियरली मना कर रहे हैं, इसका रिफ़ंड रिटर्न नहीं होगा, क्योंकि वो बोल रहे हैं कि हमने अपनी तरफ से जो है पूरा क्वालिटी चेक करके ही आपको पीस दिया है। हुआ ये था कि जब मैंने इसको रिसीव किया तो वो जो पुरानी वाली पैकिंग आती थी ना, जिसमें कुछ दिखता नहीं था, उसमें मुझे ये रिसीव हुआ है। तो मुझे क्या पता था कि मुझे कुछ भी दे देंगे ये लोग। तो यहाँ पे जब देखा ओपन करके तो फिर पता चला कि हाँ जी आपके साथ तो फ्रॉड हो गया है और मुझे कुछ का कुछ मिल गया है। फिर मैंने उनको पूरा बोला कि मेरे पास इसकी वीडियो भी है, आप इसे एक्सचेंज करो या रिटर्न करो, कुछ तो करो, तो उन्होंने मुझे मना कर दिया। तो इसके पैसे जो हैं मेरे वेस्ट हो गए। कुछ थ्री ट्वेंटी रुपीज़ का वो सेट था। तो मैं उस सेलर का जो है कोड लिंक दे दूँगी, आप उससे बाय मत करना। मैं आपके साथ भी यही चीज़ शेयर करूँगी कि अगर आप, वैसे मोस्टली लोग सीओडी ही करते हैं, अगर आप भी सीओडी करते हो, अगर आपको नॉर्मल जो आजकल ट्रांसपेरेंट वाली पैकिंग मिल रही है उसमें क्योंकि क्लियरली विजिबल होता है तो आप उसे ले सकते हो, बाद में रिटर्न एक्सचेंज रिटर्न जो भी रिफंड जो है सब कुछ हो जाएगा। पर अगर पुरानी वाली पैकिंग आ रही है जिसमें कुछ दिखता नहीं है, वो आप रिसीव ही मत करना, क्योंकि आजकल सेलर्स को भी पता चल गया कि अगर हमें कुछ भी देना है ना तो वो उसी वाली थैली को यूज़ कर रहे हैं जो कि पुरानी वाली पैकिंग थी। तो आप उस पैकिंग को लेना ही मत। और हाँ, अगर प्रीपेड पेमेंट हो जाता है तो, तो फिर आपको रिसीव ही करना पड़ता है। तो इस सेलर का जो है मैं पूरा बता दूंगी, इसका जो कोड वोड सब दे दूंगी, आप मत लेना। वैसे इसके ऊपर ये पूरा इंस्टाग्राम वगैरह सब कुछ लिखा हुआ है इसके ऊपर, पर इतना किसके पास टाइम है कि आप इसके इंस्टाग्राम पे जाओगे फिर इतना बोलोगे, पॉसिबल नहीं है। तो मैं आपके साथ जो मेरा एक्सपीरियंस रहा वो मैंने आपके साथ में शेयर कर दिया। वैसे इस सेट का मैंने एक ब्लू कलर आपके साथ में शेयर किया था meesho वाला, तो यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छा खादी मटीरियल के साथ में कुर्ता सेट मिलेगा। मुझे भी नहीं पता था कि इतना अच्छा फैब्रिक मिलने वाला है, जबकि आपको meesho वाला जो फैब्रिक मिलता है वो बहुत ही पतला सा रेयॉन का फैब्रिक मिलेगा। प्राइस बहुत कम रहता है पर उसका फैब्रिक भी काफ़ी पतला रहता है। तो यहाँ पे मुझे रिसीव हुआ है ये वाला कुर्ता सेट, साइज़ एल में मैंने ऑर्डर किया है, कट स्लीव का है, जो मैंने आपके साथ में दिखाया था meesho वाला वो भी कट स्लीव था, उसका फैब्रिक meesho, उसका फैब्रिक जो है रेयॉन का था, जबकि यहाँ पे खादी कॉटन है। फैब्रिक उसका भी ठीक था, पर इस बार तो मुझे रिसीव ही नहीं हुआ। तो यहाँ पे वी नेक है, कुछ इस तरह की इन्होंने लेस लगा के दी है, ये लेस बहुत प्यारी है एंड कुछ इस तरह का वर्क है, ये देखो बहुत ही प्यारा सा फ्लोरल पैटर्न है। ये आएगा इसका पूरा फ्रंट पार्ट, लेंथ इसकी काफ़ी अच्छी होने वाली है। बैक से हमारा कुर्ता कुछ ऐसा लगेगा। ये लिया है मैंने अनाया अनायना ब्रांड से, इसका ब्रांड नेम जो है काफ़ी अच्छा है, तो इस ब्रांड से लिया था। साइज़ एल में ही इन्होंने मुझे भेजा है। पीस काफ़ी क्लासी लगने वाला है क्योंकि खादी कॉटन एक ऐसा मटेरियल है जब भी आप उसे पहनोगे ना वो आपको एक अच्छा क्लासी वाइब्स ही देने वाला है। तो ये इसके साथ में आपको बॉटम मिलेगा सेमी इलास्टिकेटेड बैंड के साथ। इसके अंदर इन्होंने पॉकेट नहीं दिए, दे देते तो और भी अच्छा रहता पर नहीं है। ये इसके बॉटम का पूरा साइज़ है, काफ़ी प्यारा सा फैब्रिक है एंड इन्होंने नीचे की साइड में ये काम करके दिया है। हाईली रिकमेंड कर रही हूँ ये myntra वाला सेट। meesho पे जो है दूसरे वाला मिल जाएगा, पर इसका जो फैब्रिक है वो काफ़ी डिफरेंट मिलने वाला है, तो आप इसे myntra से बाय कर सकते हो। तो गाइज़ ये था मेरा पूरा Honest Review, जैसा जैसा मुझे रिसीव हुआ है वैसा मैंने आपके साथ बता दिया। meesho और myntra पे परचेजिंग करने का यही है कि अगर आप सेम ब्रांड से सेम सेलर से बाय कर रहे हो, थोड़ी मेहनत ज़रूर लगती है, चेक करना पड़ता है कि सेम है कि नहीं है, दोनों के जो पेज के नेम होते हैं वो सेम है कि नहीं, थोड़ा सा चेक करना पड़ता है। अगर सेम है तो आप ले सकते हो, meesho से भी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। जबकि दूसरे जो होते हैं कुछ कुछ अलग होते हैं जो कॉपी करते हैं, उनमें डर रहता है। दूसरा ये है कि अगर आपको ट्रांसपेरेंट पैकिंग नहीं मिल रही है तो अवॉइड ही करना लेना, क्योंकि उसका गारंटी नहीं है। तो गाइज़ ये था आज का पूरा कंपैरिजन वीडियो, बहुत बात कर ली मैंने। आपको आज का वीडियो कैसा लगा, क्योंकि इस तरह की वीडियोज़ में मेहनत एक्स्ट्रा लग जाती है, तो बताना ज़रूर कैसा लगा। जैसा था मैंने आपको बता दिया। एंड जो भी आपको पीस पसंद आ रहा है इन दोनों के लिंक्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जहाँ से बाय करना चाहो ईजिली बाय कर सकते हो। So guys thanks for watching my video, bye bye.